विदीशा जीले का एक छोटा सा गाउं भडेरू जहां पानी की अत्यधी किल्लत है इस किल्लत के चलते ग्रामिन बुन-बुन के लिए तरस रहे हैं पानी का इंतिजाम करने के लिए ग्रामिन बुन के लिए और अपनी प्यास बुजा रहे हैं भडेरू गाउं की जनता अभी भी बुनियादी सुधा से कोसो दूर है गाउं में दो बोर्क करवाये गए थे लेकिन उन गड़ों में से पानी नहीं निकला गाउं में नल जल योजना भी नहीं है यह तस्विर देखकर आपका मन भी विशलित हो रहा होगा या आप दुखी हो रहे होंगे विकासिल देश में पानी की किल्लत इस तरह होगी यह ग्रामेंड पानी की किल्लत से पिछले कई सालों से जुज रहे हैं ग्रामिनों की समस्या को ना ही सरपईच दूर करते हैं ना ही विधायक प्रसासन की तो बात ही कुछ और है ग्रामिन अपने समस्या का समादान करने के लिए दो किलोमिटर दूर पानी की तलाश में निकल पड़ते हैं ग्राम भडेरू में हालात आपके सामने हैं गाउं के लोग बताते हैं कि पानी के लिए कई घंटों की जिद्दो जहत करनी पड़ती हैं. गंजे बासुदा से मुकेश चतुरवैदी की रिपोर्ट. गंजबा सुदा सासन प्रिसासन को अपने कुई सूचना दी कि साब दीथी निसंग जेना नहीं करते हैं. पास भी दो चार बार गए जब निसंग जेन विदायक थे. तुनगाए नहीं भाई अब धेना जेन के आभी घूमे आए. सुनते ही नहीं है ज़ता है. क्या कहना है विदायक जी का? क्या देते हैं करवा देंगें के फिर्ट करते ही नहीं है. इस तरह की समझ साथ से आप कितने दूनों से जूज रहे हैं? जाज जिंदगी हो गई साभ हमें तो तो पिर्धान मंत्री और मुक मंत्री तो बड़े बड़े करते हैं कि अमने हर गल हर नल जल योजना भेज दिये पर आपके किस तरह की मांग करते हैं सासन से सासन से यह सद के पानी होने चाहिए पानी की विवस्ता हो जाए साब तो बहुत अच्छी बात है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें